मित्रों, राम कथा कलयुग में सारे मनोरथों को पूर्ण करने वाली कामधेनु गौ है और सज्जनों के लिए सुंदर संजीवनी जरी है। अब बुध विश्राम सकल जन रंजनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। राम कथा कलि कलुष विभंजनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। राम कथा अकली पन्नग भरनी, अपनी विवेक पावक कहु अरनी। राम कथा पंडितों को विश्राम देने वाली, सब मनुष्यों को प्रसन्न करने वाली और कलयुग के पापों का नाश करने वाली है। राम कथा कलयुग रूपी सांप के लिए मोरनी है और विवेक रूपी अग्नि के प्रकट करने के लिए अरनी है। अरनी कहा जाता है मंथन की जाने वाली लकड़ी को, अर्थात इस कथा से ज्ञान की प्राप्ति होती है। राम कथा कलिकाम दगाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुजन सजीवनी मूरी सुहाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अशोई वसुधा तल सुधा तरंगिनी, अभय भंजनी भ्रम भेक भुवंगिनी। राम कथा कलयुग में सब मनोरथों की पूर्ण करने वाली कामधेनु गौ है और सज्जनों के लिए सुंदर संजीवनी जरी है। पृथ्वी पर ही अमृत की नदी है, जन्म मरण रूपी भय का नाश करने वाली और भ्रम रूपी मेढकों को खाने के लिए सर्पिनी है। असुर सेन सम नरक निकंदनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। असाधु विबुध कुल हितगिरि नंदनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। असंत समाज पयोधिरमासी, अभी स्वभार भर चल क्षमासी। यह राम कथा असुरों की सेना के समान नरकों का नाश करने वाली और साधु रूप देवताओं के कुल का हित करने वाली पार्वती दुर्गा है। यह संत समाज रूपी क्षीर समुद्र के लिए लक्ष्मी जी के समान है और संपूर्ण विश्व का भार उठाने में अचल पृथ्वी के समान है। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभो।